हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझते हैं Class 6 की Worksheet No. 8, जो कि ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 2021 की worksheet है और सब्जेक्ट है Mathematics। यहाँ आप अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपने टीचर का नाम लिखेंगे। Let's play the game of age. हमें एक गेम खेलना है जिसके थ्रू हम अलग-अलग बच्चों की एज को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे देखो, let's understand and play this game. First है Mohan's age is in column A and column D but not in column B and column C, hence Mohan is 9 years old. तो हमें देखना क्या है, यहाँ पे चार कॉलम्स दिए हुए हैं, column A B C D. Mohan की एज किस किस कॉलम में है? ए और डी में तो है, ए और डी में प्रेजेंट है, पर बी और सी में नहीं है, तो इन दोनों में हम क्रॉस कर देंगे। तो हमें एक ऐसा नंबर फाइंड आउट करना है जो ए और डी दोनों में हो पर बी और सी में ना हो। अगर हम नंबर 1 देखें तो नंबर 1 तो डी में नहीं है, नहीं हो सकता। नंबर 3 की बात करें तो नंबर 3 बी में भी प्रेजेंट है पर जो कि नहीं होना चाहिए, ये भी नहीं हो सकता। अगर हम 5 की बात करें तो 5 प्रेजेंट है कॉलम सी में, तो ये भी नहीं हो सकता। 7 तो तीनों में प्रेजेंट है, ये भी नहीं हो सकता। अगर हम 9 की बात करें तो 9 यहाँ पे है और 9 यहाँ पे है, यानी ए और सी, सॉरी, ए और डी दोनों में प्रेजेंट है। अगर बी और डी की बात करें तो क्या बी में 9 है? नहीं। क्या डी, अ, सी में 9 है? नहीं। तो इसका मतलब हमारा करेक्ट आंसर है 9 इयर्स। अब हम देखते हैं हमारा सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है? Ruhi's age is in column B only, यानी हमें सिर्फ इसको देखना है। Hence Ruhi is 2 years old, यानी एक ऐसा नंबर जो सिर्फ और सिर्फ कॉलम बी में हो, ए सी या डी में ना हो। तो 2 हम देख रहे हैं कि 2 यहाँ पे भी नहीं है, 2 यहाँ पे भी नहीं है और 2 यहाँ पे भी नहीं है। इसका मतलब 2 यहाँ पे करेक्ट एज है रूही की। थर्ड है Taranjot's age is in column A and B and D, यानी ए में भी होनी चाहिए, बी में भी होनी चाहिए और डी में भी होनी चाहिए, but not in column C, पर कॉलम सी में नहीं होनी चाहिए। तो तरनजोत की एज क्या होगी, चलो हम देखने की कोशिश करते हैं। एक ऐसा नंबर जो ए, बी और डी तीनों में हो। अगर हम 15 की बात करें तो 15 तो चारों में भी है, मतलब कि सी में भी है, नहीं ले सकते। अगर हम 13 की बात करें तो 13 यहाँ है और 13 यहाँ पे भी है, इसको भी नहीं ले सकते। 11 की बात करें तो 11 इन दोनों में है, पर क्या 11 सी में है? नहीं है। 11 क्या डी में है? हाँ है। तो इसका मतलब ए, बी और डी में तो प्रेजेंट है पर सी में प्रेजेंट नहीं है। तो करेक्ट आंसर आया यहाँ पे 11 ईयर्स। देखो यहाँ पे लिख भी रखा है 11 ईयर्स।
अब हम देखते हैं फोर्थ। फोर्थ क्या रखा है, John's age is in column A, B, C and D, यानी एक ऐसा नंबर जो चारों में प्रेजेंट है, तो कौन सा है? फिफ्टीन ईयर्स, चारों में प्रेजेंट है, तो इसका मतलब जॉन की एज हो गई फिफ्टीन ईयर्स। ठीक है, अब इसके बेसिस पे हमें क्या कह रखा है, लेट्स डू, कुछ क्वेश्चंस हमें दे रखे हैं, उनको सॉल्व करना है। फर्स्ट क्वेश्चन है, Rohit's age is in column A and C but not in B and D, find Rohit's age. यानी हमें एक ऐसा नंबर देखना है जो कि प्रेजेंट होगा ए में भी और सी में भी, पर बी और डी में प्रेजेंट नहीं होगा। तो देखो, अगर हम नंबर वन की बात करें तो वो नंबर, जो नंबर वन है वो सी में प्रेजेंट नहीं है, तो नहीं हो सकता। थ्री दोनों में प्रेजेंट है, ए और बी में, जो कि बी में प्रेजेंट नहीं होना चाहिए था। अगर हम फाइव की बात करें तो फाइव इसमें भी प्रेजेंट है और इसमें भी प्रेजेंट है, तो पाँच हो सकता है, पर क्या फाइव इसमें है? नहीं है। क्या फाइव इसमें है? नहीं है। तो करेक्ट आंसर कितना हुआ? फाइव, क्योंकि हमें एक ऐसा नंबर चाहिए था जो ए में भी प्रेजेंट हो और सी में भी प्रेजेंट हो और बी में ना हो और डी में ना हो, तो फाइव ऐसा ही नंबर है। तो फर्स्ट जो क्वेश्चन है इसका आंसर आ गया फाइव ईयर्स। ठीक है, अब हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन जो कि कह रखा है Salman's age is in column B, C and D but not in A, find Salman's age. तो हमें सलमान की एज फाइंड आउट करनी है जो कि कॉलम बी, सी और डी में तो प्रेजेंट है पर ए में नहीं है, यानी एक ऐसा नंबर जो तीनों कॉलम में प्रेजेंट हो। तो फिफ्टीन प्रेजेंट है लेकिन वो तो ए में भी है, तो ये नहीं हो सकता। पर इसके नीचे देखो ये दे रखा है fourteen, fourteen B C D तीनों में प्रेजेंट है और ए में प्रेजेंट नहीं है, तो करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा? करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा फोर्टीन ईयर्स। ठीक है, अब हम देखते हैं थर्ड क्वेश्चन जो कि है what types of number do you see in column A. Column A में किस तरह के नंबर हैं, क्या टाइप है इनका? कॉलम ए में है वन थ्री फाइव सेवन और कौन कौन से नहीं है? Two four six eight ten, ये नंबर्स नहीं हैं। तो ये नंबर हम इनको कहेंगे इवन नंबर्स, और ये जो यहाँ पे प्रेजेंट है इनको हम कहते हैं ऑड नंबर्स। ठीक है, तो कॉलम ए में जो नंबर्स प्रेजेंट हैं उनको हम कहते हैं ऑड नंबर्स। तो फोर्थ क्वेश्चन है try to find out age of your younger brother, sister और फ्रेंड्स यूजिंग अबव टेबल। तो आप अपने फ्रेंड्स के, अपने भाई बहनों की एज भी इस टेबल के को देखकर फाइंड आउट करने की कोशिश कर सकते हैं और बहुत ही मज़ेदार एक्टिविटी है ये, आपको ये करने में बहुत मज़ा आया होगा। आई होप आपको ये वीडियो के थ्रू ये पूरी worksheet अच्छे से समझ में आ गई हो और काफ़ी इंटरेस्टिंग भी लगी होगी। Thank you.